आपको कभी घुस्सा आता है? आप जाते हैं मैं हो जाओ? नहीं मैं इसका राज जानना चाहता हूँ मैं अभी कैसा हूँ इस चीज को तै करना मैंने दूसरों के हाथ में नहीं छोड़ा है जीवन में कई समस्याइं हो सकती हैं लेकिन अपने जीवन में मैं खुद एक समस्या नहीं हूँ आप इतने सारे लोगों से मिलते हैं इतनी उर्चाओं से मैं ऐसा मान रहा हूँ और आपके आसपास इतने लोग होते हैं आप खुद को संतुलित कैसे रखते हैं? जब शायद आप दूसरों को संतुलित न कर पाएं मतलब कि इसकी कुंजी क्या है? आपको कभी गुस्सा आता है? आपका भी आप चाते हैं मैं हो जाओ? नई मैं इसका राज जानना चाहता हूँ अब इनेताओं के तोर पर हम लोगों के सामने रहते हैं देखिए ऐसा नहीं है कि मैं गुसा करने में सक्षम नहीं हूँ या किसी भी चीज़ की बात हो मैं हर चीज़ करने में सक्षम हूँ बिल्कुल ठीक ये बस इतना है कि मैं भी कैसा हूँ इस चीज को तै करना मैंने दूसरों के हाथ में नहीं छोड़ रखा इसे मैंने अपने पास रखा है फिलाल ये चर्चा चल रही है दिल्ली में कोई पत्रकार थे वो आए और बड़े बेवकूफी वाल बार बार पूछने लगे और जान बूच कर ऐसा नहीं कि आप बुद्धू हैं और आप बेवकूफी वाले सवाल पूछ रहे हैं मुझे इससे कोई दिक्कत नहीं मैं जवाब दूँगा क्योंकि इसका आपके लिए कोई मतलब है का प्रचार कर रहे हैं हर किसी को सद्गुरू को भी इनर इंजिनिरिंग की ज़रुत है ये बहुत बड़ी आएड है ये अची चीज़ है हाँ सभी बात है ये तो वही औशदी है जो आप लोगों को दे रहे हैं और जिसको आप नहीं बनाया है हाँ बिलकुल मैं अपनी खुद की इनर इंजिनिरिंग हर समय करते रहता हूँ हाँ क्योंकि हम बस एक इनसान है और मुझे लगता है कि ये एक सीख है ए ना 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 नहीं ऐसा नहीं बोलना चाहिए क्रमिक विकास की प्रक्रिया में इनसान विकास प्रक्रिया का एक फूल है ये इस प्रक्रिया का शिखर है ये सबसे उपर आता है तो कभी भी ये शब्द इनसान ऐसे मत कहिए कि मैं तो बस एक इनसान हूँ बोलिए मैं एक इनसान हूँ ये सबसे उपर है हमें नहीं पता कि अगर आप कहीं और जाएं तो आपका दर्जा क्या होगा पर कम से कम इस ग्रह पर आप दिकास की प्रक्रिया के फूल हैं आप में खुश्बू होनी चाहिए ये कहते रहे ना अरे मैं तो बस एक इनसान हूँ ये क्या है अगर आप एक चीटी होते तो आप ऐसा बोल सकते थे अरे मैं बस एक चीटी हूँ ये बेवकुफ मुझे कुचल रहे हैं एक इनसान होते हुए आप ऐसा नहीं कह सकते बिल्कुल नहीं ये एक अच्छा चेंज है मुझे लगता है कि वो सबी जो इसे देख रहे हैं खास दोर पर यूबा क्योंकि हम हमेशा सोचते हैं कि अगर आप ठके हैं या आप बिजी हैं तो हम उसे एक बहाना बना लेते हैं कि हमारी मशीन तो बस इतना ही कर सकती है पर मुझे लगता है की हम मैंसे किसी ने भी अपने शिकर का अनुभाव नहीं किया है यह इस पर है कि आपकी engineering कितनी बढ़िया बढ़िया engineering से मेरा मतलब है अब मैं ब्रैंट्स की तुलना नहीं करना चाहता पर मान लीजे एक motorcycle है engine कितना smooth काम कर रहा है ये इस पर है कि ये कितनी अच्छी तरह लेव में है और इसकी इंजिनिरिंग कितनी अच्छी है ये सब इंजिनिरिंग ही है हाँ material की quality भी माइने रखती है पर इसकी इंजिनिरिंग अगर थोड़ी सी भी अपनी जगा से इधर उदर हुई तो ये बहुत जल्दी खराब हो जाएगी हाँ जी ये एक शांदार मशीन है पर अगर पांच किलोमेटर भी इसको बिना इंजिन ओयल के चला दे तो ये गई इसका मतलब है बिना चिकना हट के ये खत्म है तो ये सारे पहलू आपके अंदर भी है एक चीज है कि इंजिनरिंग कितनी अच्छी है दूसरी चीज ये है कि आपके अंदर भरपूर चिकना हट हो कृपा इस चिकना हट का काम करती है एक बार जब आपने कृपा को अपने जीवन में आमंतरित कर लिया तब आप में ये अच्छे से चिकना हट होगी अब आपके अंदर कोई घर्शन या फ्रिक्षन नहीं होगा अगर कोई बाहरी रुकावटे आ गई तो आप उससे वैसे निफ्टेंगे जैसे की जरूत होगी पर आपके अंदर कोई फ्रिक्षन नहीं है असल में इसका मतलब यह हुआ कि जीवन में कई समस्याई हो सकती है पर अपने जीवन में मैं खुद एक समस्या नहीं हूँ आप रुकावटे नहीं कड़ी कर रहे हैं मैं एक समस्या नहीं हूँ हां यह अंतर समझना होगा आपने अपने एक वीडियो में कहा था जो मुझे बड़ा अच्छा लगा कि हम या तो अपनी यादों के साथ संगर्श कर रहे हैं या फिर अपनी कलपनाओं के साथ मुझे ये बात बहुत अच्छी लगा पर सभी हर समय ऐसा ही कर रहे हैं और मुझे लगता है का इस्तमाल अपने फाइदे के लिए ही नहीं कर पा रहे हैं वो अपनी बुद्धी का अपने विचारों का अपनी दिमागी एक शमताओं का और अपनी भावनाओं की एक शमताओं का इन सब का इस्तमाल अपने ही खिलाफ कर रहे हैं और फिर उन्हें लगता है कि दुनिया के साथ कुछ गलत है आपने से बहुत अच्छी तरह समझा है तो मेरा काम है लोगों की इस तरह से इंजिनिरिंग करना कि वो एक समाधान बने ना कि एक समस्या क्योंकि हम बुद्धी के उच्छतम स्तर पर हैं पर हम एक समस्या बन चुके हैं जो कि नहीं होना चाहिए था हमें सबसे बड़ा समाधान होना चाहिए था बिलकुल और हम ऐसे बन सकते हैं अगर हम और हमारे काम म सब्सक्राइबzentिया शबाजिक नियुक्त कर रहे हैं, वह इसा कर रहे हैं, उनको बधा ही है। थेंक यू, थेंक यू सो मचुछ!